Hello everyone, welcome to Kitchen Tips. आज हम लोग जन्माष्टमी फेस्टिवल स्पेशल panjiri बनाने वाले हैं। जन्माष्टमी पे panjiri इसलिए भी बनाई जाती है क्योंकि वह एक सात्विक मानी जाती है। इसका सेवन व्रत के दौरान भी किया जाता है। चलो तो बनाना शुरू करते हैं। panjiri बनाने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने एक कटोरी गेहूं का आटा छान के लिया है। साथ ही में घी, गोंद, काजू, किशमिश, खसखस, थोड़े से चॉप किए हुए almonds और इलायची पाउडर भी लिया है। काजू को भी मैंने हल्का सा तोड़ लिया है। चलो सबसे पहले हम लोग कढ़ाई में घी गरम करने के लिए रख देते हैं। हम लोग घर का बना हुआ यानी कि देसी घी लेंगे। घी को हम लोगों को बहुत ज़्यादा गर्म करना है क्योंकि हम लोग इसमें गोंद fry करने वाले हैं और गोंद fry करने के लिए घी का टेम्परेचर हाई होना ज़रूरी है, तभी जाके गोंद अच्छे से फूटता है, कुछ इस तरह। चलो इसे अब हम लोग एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी सेम कढ़ाई में हम लोग बाकी के बचे हुए dry fruits को भी fry कर लेते हैं। मैंने काजू, बादाम और किशमिश के टुकड़े लिए हैं। आप चाहे तो इसमें और भी dry fruits ऐड कर सकते हैं, वह optional है। इसे भी हम लोग तब तक fry करेंगे जब तक इनका कलर हल्का सा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। देखिए कुछ इस तरह। चलो इसे भी हम लोग निकाल लेते हैं। इसी सेम कढ़ाई में हम लोग और थोड़ा घी ऐड करेंगे। घी कम्प्लीटली मेल्ट होने के बाद हम लोगों ने जो एक कटोरी गेहूं का आटा छान के लिया है उसे हम लोग इसमें डाल देते हैं। अभी से हम लोग गैस का फ्लेम लो या फिर मीडियम रखेंगे, इसे हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं भूनेंगे। इसे कंटिन्यूसली हम लोग घुमाते रहेंगे ताकि ये नीचे से जले नहीं। आप देख सकते हैं कि इसका कलर धीरे-धीरे चेंज होना शुरू हो चुका है और आप इसकी खुशबू भी फील कर सकते हैं। इसे हम लोग तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर हल्का सा चॉकलेटी कलर नहीं आ जाता। देखिए कुछ इस तरह। मैंने खसखस की बीजें तो ली थी लेकिन उसको fry करना भूल गई थी, इसलिए मैंने गेहूं के आटे को थोड़ा सा साइड में कर लिया है और थोड़ा सा घी डाल के उसमें मैंने खसखस की बीजें डाल दी है। देखिए ये कैसे फूट रही है। चलो इसे अच्छे से फूटने के बाद इन सबको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और गैस बंद कर देते हैं। अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, इसे ठंडा होने देने के लिए रखना। इसे तब तक ठंडा होने देने के लिए रखना है जब तक ये कम्प्लीटली रूम टेम्परेचर पे नहीं आ जाता। इसलिए मैंने इसे एक प्लेट में निकाल दिया है और इस तरह प्लेट में इसे स्प्रेड कर दिया है।
हम लोगों ने गोंद को तो फ्राई कर लिया है, चलो अब इसे हम लोग बारीक कर लेते हैं। मैं इसे इस तरह हैंड ग्राइंडर से बारीक कर रही हूँ, आप चाहे तो इसे मिक्सी में बारीक कर सकते हैं। आटे का टेम्परेचर अभी भी थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन चलो तब तक हम लोग इसमें बाकी की चीज़ें मिक्स कर सकते हैं। आटे का टेम्परेचर ठंडा होना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि अगर हम लोग इसमें अभी चीनी पाउडर डाल देंगे तो चीनी पाउडर इसमें पिघल जाएगी, इसीलिए इसे रूम टेम्परेचर पे लाना बहुत ज़रूरी है। चलो अब इसमें हम लोग इलायची पाउडर डाल देते हैं और इलायची पाउडर को भी इन dry fruits के साथ और भुने हुए आटे के साथ मिक्स कर देते हैं। अब ये कम्प्लीटली रूम टेम्परेचर पे आ चुका है। अब हम लोग इसमें थोड़ी-थोड़ी करके पीसी हुई चीनी यानी कि चीनी पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हैं। इसे भगवान श्री कृष्ण को भोग के रूप में अर्पित किया जाता है, खासकर उनके बाल रूप को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि ये एक पौष्टिक मिठाई होती है। भगवान श्री कृष्ण को भोग के रूप में अर्पित करने के बाद इसे भक्तजनों, परिजनों और साथियों के साथ बांटा जाता है प्रसाद के रूप में। पंजीरी मिठाई तैयार है।